आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
एक neutron है हमारा, ठीक है, neutron कोलाइड कर रहा है elastically with atomic mass number A, A atomic mass number से neutron कोलाइड कर रहा है, तो ठीक है, और जो इन जो कि इनिशियली rest पे था, मतलब कि जो एटम था जो कि एटॉमिक नंबर ए है वो rest पे था, ये हम डायग्राम देख सकते हैं। तो neutron का अगर मास मान लेते हैं एम हम लोग, ठीक है, तो एटॉमिक नंबर जो होगा, मतलब कि एटॉमिक नंबर मास जो दिया होगा हमारा एटम्स जो है उसमें हमारा ए एटॉमिक नंबर है, मतलब कि a number of neutrons present है हमारे, ठीक है, तो neutron कितना है उसमें ए नंबर है, ठीक है, इक्वल्स टू ए है, तो हमारा कितना हो जाएगा टोटल मास, टोटल मास हो जाएगा एम इंटू ए, ठीक है, mass of neutron into number of neutrons present, तो हमारा ये हो गया एम इंटू ए, तो एटम का जो मास होगा हमारा कितना हो जाएगा एम इंटू ए, ठीक है। अब हम लोग देख सकते हैं कि ना ही कोलाइड कर रहा है इलास्टिकली, इसका मतलब क्या हुआ हमारा मोमेंट कंजर्वेशन लगेगा, ठीक है, मोमेंटम कंजर्वेशन लगा देते हैं हम लोग, ठीक है, मोमेंटम कंजर्वेशन, ठीक है, तो मोमेंटम कंजर्वेशन क्या बोलता है, initial momentum equals to final momentum, तो इनिशियल मोमेंटम हमारा कितना है, initial momentum P I equals to P F बोलता है मोमेंटम कंजर्वेशन, ठीक है, वो हमारा दिया हुआ है इनिशियल मोमेंटम इक्वल्स टू क्या होगा एम यू, जो हमारा neutron का मास था into velocity M A into zero, क्योंकि rest पे था ये, ठीक है। अब सिमिलरली हम लोग पी एफ अगर देखें तो पी एफ जो होगा मतलब फाइनल मोमेंटम होगा वो क्या हो जाएगा M into V one, V one, ठीक है, V one plus M A into V two हो जाएगा, M A into V two, ठीक है। तो हमारा जो फाइनल वेलोसिटी हो गया, तो हम लोग दोनों को इक्वेट कर देंगे, पी आई इक्वल्स टू क्या होगा पी एफ होगा, क्योंकि मोमेंटम कंजर्वेशन हुआ है, ठीक है। तो अगर हम देखें तो M, M U plus zero equals to क्या होगा M V one plus M A V two, M A V two, तो हमारा एक रिलेशन आ गया ये, ठीक है। अब हम लोग को बोल रहा है कि ना जैसे कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी पढ़े ही होंगे हम लोग, कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी क्या होता है कि बोला था कि ना हमारा हेड ऑन कॉलिजन हो रहा है और इलास्टिकली हो रहा है, तो मतलब कि ना हमारा जो कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी क्या होगा वन होगा, तो मतलब V two by V two minus V one divided by U one minus U two होता है, जिसकी वैल्यू वन है। तो इसका मतलब क्या हो गया you one you to तो हमारा जीरो है, तो मतलब V two minus V one equals to क्या हो जाएगा you minus zero, ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी है वन, तो मतलब V two minus V one, V two minus V one equals to क्या है हमारा यहाँ पे यू है हमारा, ठीक है। तो हम लोग देख सकते हैं कि ना ये ऑप्शन इक्वेशन टू मान लेते हैं, ठीक है। तो हमारा इस क्वेश्चन में, ठीक है, तो यहाँ से हम लोग इसको हम लोग इसमें इक्वेट कर देते हैं, we to को रिप्लेस कर देते हैं इस क्वेश्चन में, इस इक्वेशन में, इक्वेशन नंबर वन पे, ठीक है। तो हमारा ये M U, M U equals to क्या हो जाएगा M V one, V one ठीक है, और M A M A V two की जगह हम लोग रिप्लेस कर देंगे यू प्लस वी वन, ठीक है, M A U plus V one, ठीक है, यू प्लस वी वन. तो इससे एक रिलेशन आ गया हमारा, तो हम लोग वी वन को यू के टर्म्स में लिख सकते हैं, सॉल्व कर लेते हैं, यू को एक साइड कर ले आते हैं और वी वन को एक साइड ले आते हैं हम लोग, ठीक है। तो हमारा हो जाएगा यू एम एम कैंसिल हो जाएगा, तो U V one plus A U plus A V one, ठीक है, यू को एक साइड ले जाते हैं, वी वन को एक साइड ले आते हैं, तो वी वन को अगर एक साइड लेंगे तो कितना one plus A equals to U equals to U one minus A, one minus A. तो हम लोग वी वन का वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे इससे, तो वी वन हमारा हो जाएगा यू, यू हमारा इनिशियल वेलोसिटी था neutron का, ठीक है, one by A one minus A by one plus A, ठीक है। तो हमारा ये वेलोसिटी, वेलोसिटी निकल गया, ठीक है, neutron का आफ्टर कॉलिजन। तो हमारा kinetic energy जो होगा, हमारा kinetic energy जो होगा वन का neutron का, ठीक है, आफ्टर कॉलिजन वो क्या हो जाएगा एम यू स्क्वायर। तो हमारा इनिशियल kinetic energy निकल गया। सिमिलरली हम लोग फाइनल kinetic energy निकाल लेंगे। तो फाइनल kinetic energy क्या बोलता है कि half M V one square, ठीक है, half M V one square, तो half M M V one square, V one square हमारा कितना है, वी वन कितना है, तो हमारा half M U square into one minus A by one plus A का whole square, one plus A का होल स्क्वायर इंटू यू का, ये दोनों का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारा kinetic energy इनिशियल और फाइनल निकल गया of neutron before and after collision, ठीक है। हमें निकालना था कि kinetic energy कितना चेंज होगा, मतलब कि ना क्या वेरी करेगा, तो kinetic energy final by kinetic energy initial निकालना है हमें इनडायरेक्टली, ठीक है, इनिशियल तो हमारा कैसे निकालेंगे, दोनों को डिवाइड कर देते हैं, तो half M U square one minus A by one plus A, one plus A का होल स्क्वायर, ठीक है, यू स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा half M U square, half M M U square. तो ये हम लोग देख सकते हैं हाफ एम यू स्क्वायर दोनों जगह से कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या one minus A by one plus A, one plus A का होल स्क्वायर, जिसको हम लोग लिख भी सकते हैं, जैसे ऑप्शन के हिसाब से चलते हैं तो ऑप्शन में किस टाइप का है, ए माइनस वन के फॉर्म में लिखा हुआ है, तो हम लोग स्क्वायर है तो हम लोग इसको सिमिलरली लिख सकते हैं A minus one by A plus one, A plus one का होल स्क्वायर। तो ऑप्शन हमारा कौन सा सही है, ऑप्शन, ऑप्शन बी जो है हमारा, ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया इस क्वेश्चन का।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।